तो हेलो दोस्तो इस फीडियो में मैं बात करूँगा ऐसे क्रिकेटर के बारे में इसने भारती टीम और भारती क्रिकेट को पूरी तरह बदल के रख दिया हलाकि जब वो आया था उसने कदम रखा था क्रिकेट में उसकी काबिलियत पे सारे शक कर रहे थे कि ये आगे टिक पाएगा की नहीं लेकिन धीरे-धीरे सब उसको अपना आइडल मानने लगे उसने अपने कारणामों से बहुत बड़े-बड़े कीर्तिमान स्थापित किये जी हां मैं महिंद्र सिंग धोनी की ही बात कर रहा हूं इसके इंटरनेशनल करियर की शुरुआत तो बहुत अच्छी नहीं रही थी लेकिन धीरे-धीरे लोगों ने उनकी काबिलियत जानी और आज वो एक बहुत बड़े आइकन माने जाते हैं बच्चे उनको आइडल मानते हैं तो उनके करियर में रोश्णी डालने से पहले थोड़ी उनकी अरली लाइफ के बारे में जानते हैं चलिए तो दोस्तो महिंद्र सिंग धोनी का जन 7 जुलाई 1981 में हुआ था रांची में जो की अभी जारखंड में है उनके पिता का नाम पान सिंग धोनी हैं और माता जी का नाम देव की देवी हैं वो घर में सबसे चोटे भाई थे उनसे बड़े नरेंद्र सिंग धोनी थे लेकिन भुछ से लोग उनके भाई के बारे में नहीं जानते इतना और उनकी भैन का नाम जैंती है महिंद्र सिंग धोनी अपने बच्पन में एक फुटबॉलर बनना चाते थे लेकिन उनके कोच ने ये मना किया और उनको एक क्रिकेटर बनाने की कोशिश की उसमें भी उन्होंने धोनी को विकेट कीपिंग पे जादा फोकस करने को का धोनी बच्पन में पढ़ाई के साथ साथ क्रिकेट भी खेला करते थे और उनके मार्क्स भी ठीक ठाकी आते थे एक्जाम्स में इसकी वज़े से उनको उनके पिता से परमीशन मिल जाती थी खेलने की धोनी को हेलिकॉप्टर शॉट सिखाने वाले उनके दोस्त थे जिनका नाम संतोष लाल था जी हाँ उन्होंने ही सिखाया था धोनी को हेलिकॉप्टर शॉट धोनी को पहले नहीं आता था कुछ सालों बाद धोनी को रेलवे की तरफ से खेलने का मौका मिला एक शर्थ पे कि उनको रेलवे के लिए काम भी करना पड़ेगा इसकी वज़े से धोनी टिकेट कलेक्टर भी बने डोमेस्टिक में इतना अच्छा पफॉर्म करने के बाद उनको लगा कि उनका नाम अंडर 19 स्कौर्ड में आएगा पर नहीं आया और 2001 में दिलिफ प्रोफी के लिए जब उनका नाम आया तो उनकी फ्लाइट मिस हो गई इतने संगर्ष के बाद उनका टीम इंडिया में सिलेक्शन हुआ 2004 में जहां उन्होंने 23 दिसेंबर 2004 को अपना ODI डेब्यू किया बांगलादेश के खिलाफ पर वो पहली ही बॉल पे रन आउट हो और अपना खाता भी नहीं खोल पाए दोनी ने अपने पहले 5 मैच में सिर्फ 19 रन मारे और इतने रन काफी थे उनको टीम से भार निकालने के लिए लेकिन दादा यानी सौरव गांगुली ने दोनी को सपोर्ट किया और अपनी जगा छोड़के उन्होंने दोनी को तीसरे नमबर पे भेजा जहां 2005 में विशाका बटनम में दोनी ने अपनी सबसे बड़ी पारी खेली उस वक्त की जहां उन्होंने 148 रन मारे थे पाकिस्तान के खिलाफ और इस पारी ने उनकी जगा पकी कर दी थी इंडियन टीम में उसी के बाद उन्होंने एक और बहुत बड़ी पारी खेली 183 रन्स की शिरी लंका के खिलाफ 2005 में जो की उनके करियर का सबसे बड़ा स्कोर माना जाता है दोनी ने 2005 में ही अपना टेस्ट देब्यू भी किया जहां पे उन्होंने पाकिस्तान के किलाफ फिर से 148 की पारी खेली वो भी 153 बॉल्स में इस पारी ने दोनी की टेस्ट टीम में भी जगा पकी कर दी फिर आता है 2007 का ODI World Cup जिसमें टीम इंडिया ने बहुत बुरा मूडा से ही जीती थी जहां दोनी ने 19 रन मारे और बाकी सारे मैचिस में 0 पे आउट हो गए इस हार का एक कारण धोनी को भी माना गया क्यूंकि लोग उनसे बहुत जादा एक्सपेक्ट कर रहे थी लोगों ने उनके घर के आगे पुतले भी जलाये धोनी के और घर को भी बहुत नुकसान पहुचाया उनके परिवार वालों को फिर पुलिस सिक्यूरिटी में रहना पड़ा कुछ दिन तक जबकि दोनी अपने परिवार से दूर वेस्टन डीज में वर्ल्ड कप खेल रहे थी फिर इस वर्ल्ड कप के बाद एक और वर्ल्ड कप खेला जाना था जो कि T20 वर्ल कप था 2007 में ही जिसमें सचिन, ड्रविड और गांगुली ने खेलने से मना कर दिया था फिर BCCI के सामने एक दिक्कत आई कि टीम का कैप्टन किसको चुना जाए इस T20 वर्ल कप के लिए जाके सचिन और सौरव ने BCCI को धोनी का नाम सजेस्ट किया हलाकि उनकी टीम में और भी लोग थे जो की कैप्टन बन सकते थे जैसे की युवराज, सेवा, बजजी और गौतम गंबीर जैसे प्लेयर पर उन दोनों ने धोनी का ही नाम सजेस्ट किया BCCI को और धोनी पहली के बार कैप्टन बने, उन्होंने पहले कभी कैप्टन सी नहीं की थी, और जो दोनी का पहला मैच था as a कैप्टन स्कॉटलेंड के खिलाफ वो बारिश की वज़े से रद हो गया, और टीम इंडिया को अपना पॉइंट स्कॉटलेंड के साथ शेयर करना पड़ा, और टीम बड़ी टीमों को हरा के टीम इंडिया फाइनल में पहुची, जहां पे उनका सामना हुआ फिर से पाकिस्तान के खिलाफ, और फाइनल में दुबारा पाकिस्तान को हरा कर ये टीम विश्वी विजेता बनी पहली बार टी-20 की, पिर इनका स्वागत बड़े सम्मान से किया भारत में, फिर 2008 में IPL की शुरुआत हुई, जहां पे आक्शन पे वो सबसे महंगे बिके, और वो पहले ऐसे खिलाडी बने जिसके लिए हर एक टीम ने बोली लगाई थी, पर उनको इनको सुपर किंग्स ने खरीदा और अपने ही टीम का कैप्टन बना है, और 2008 के अंदर ही उनकी टीम फाइनल में पहुची, पर राजिस्तान रॉयल से वो हार गए, 2009 में धोनी वो पहले खिलाडी बने जो सिर्फ 42 मैचिस में ही ODI के नंबर वन बल्ले बाज बन चुके थे, और उन्होंने अपनी ये पोजीशन 2010 तक अपने पास रखी, उसके बाद माइकल हसी न उनको पहली पोजीशन से हटा दिया, और धूनी ही वो पहले कप्तान बने जिसके समय में इंडियन टीम पहली बाद टेस्ट में नंबर वन रैंकिंग में आई, वो भी दो साल के लिए 2009 और 2010 में, 2010 वो साल भी बना धूनी के लिए जहां उन्होंने इंडिया को इश्या कब जितवाया, और 2010 और 2011 में उन्होंने लगतार अपनी टीम चिन्ने सूपर किंग्स को IPL ट्रोफी जिताई, और ये पहले कप्तान बने जिन्होंने अपना टाइटल को डिफेंड किया था, 2011 में, 2011 वो साल भी बना जहां उन्होंने अपना सबसे बड़ा इम्तिहान देना था, 2011 का वर्ल्ड कप जीत कर, जो कि उन्होंने सेक्सेसफुली पास भी किया, टीम इंडिया को दूसरी बार विशु कप जिता, और फाइनल मैच में वो युवराज से पहले आकर आखरी कुछ बॉल्स में छक्का मारके इंडिया को वर्ल्ड कप जिताया उन्हों, और 79 बॉल्स उन्होंने रोहिच, शिखर, विराट और जडेजा अश्विन जैसे प्लेयर्स को वो अपने साथ चैंपियन ट्रोफी खेलने के लिए लेकर गए, और वहाँ पे भी उन्होंने सफलता पाई, और चैंपियन ट्रोफी जीत कर आए, और ये आखरी ICC ट्रोफी बनी, जो कि इ पोली को कप्तान मनाया, धोनी ने टीम इंडिया का नेतेत्रुव, 2015 के वर्ल्ड कप में भी किया था, पर उसमें उन्हें हार मिली, लेकिन उन्होंने टीम इंडिया को 2016 का एशिया कप जरूर जिताया, अपनी कप्तानी में, 2016 वो साल भी रहा, जिसमें इनके उपर एक बायो हुआ, दोनों की पॉपुलरिटी में चार चान लग गए, 2016 वो साल भी रहा, जिसमें चिन्नई सूपर किंग्स और राजिस्तान रोयल्स में दो साल का बैन लग गया, जिसकी वज़से धोनी रैजिंग पूने सूपर चाइंट्स के लिए खेले, और 2017 में उनकी टीम फाइन 2019 के वर्ल्ड कप में उनके एक रन आउट की वज़से हम वर्ल्ड कप से भार हो गए, जिसका गम इंडिया को आज भी है, 2021 में उन्होंने चिन्ने सूपर किंग्स को चौत्थी बार IPL का विजेता बनाया, और दूसरी सबसे सफ़र टीम बनाया, 2022 टीम के लिए कुछ खास न तो 2010 में दूनी की शादी हुई थी साक्षी से, और उनकी एक बेटी है जिनका नाम जीवा है, जो की अभी आठ साल की हैं, दूनी को 2009 में पद्म श्री से और 2018 में पद्म भूशन से समानित भी किया गया, तो ये कहानी थी भारतिय कप्तान महिंद्र सिंग दूनी की जैसे कि हम सब जानते हैं कि उनका कल बर्दे था, तो हमने दो शॉट्स उनके लिए डाली थी अपने चैनल पे, तो क्रिप्या करके उनको भी देख लीजे और वन सब्सक्राइड है और आज सौरव गांगुली जी का भी बर्दे है, तो उनको भी D&T परिवार की तरफ से ह सकते हैं, धन्यवाद